गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है 1 अक्टूबर और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस मंथ यानी 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक के Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। ऑलरेडी मैंने अपने सारे प्रीवियस वीडियो में सारे क्वेश्चंस को डिटेल में एक्सप्लेन कर रखा है। अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के एंड होने के बाद आप सारे वीडियो को चेकआउट कीजिएगा। और आज की इस वीडियो में मैंने टॉप 100, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सेलेक्ट किया है। सो, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कि वीडियो को पूरे एंड तक बिना स्किप किए हुए देखिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है। सो वीडियो को बिना स्किप किए पूरे एंड तक देखिएगा। सो आइए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ द्वारा पंडित दीनदयाल उपाध्याय जीवन दर्शन और संबद्धता नामक पुस्तक का विमोचन किया गया। उपराष्ट्रपति हैं ये हमारे, अ, प्रेजेंट के जगदीप धनखड़ जी द्वारा, इन्हीं के द्वारा भी पंडित दीनदयाल उपाध्याय जीवन दर्शन और संबद्धता नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार सरकार द्वारा स्नातक पास छात्राओं के लिए 32 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। बिहार सरकार द्वारा अभी हाल ही में ग्रेजुएट पास जो गर्ल्स होंगी उनके लिए 32 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। थर्ड क्वेश्चन है, बजरंग पुनिया विश्व चैंपियनशिप में 4 पदक जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। बजरंग पुनिया, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2022 में उत्तराखंड के देहरादून में खेल महाकुंभ का आयोजन किया जाएगा। और हाँ, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है कि वीडियो में कुछ क्वेश्चंस मैंने ऐसे भी सिलेक्ट किए हैं जिसका आंसर आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। सो वीडियो को इसलिए आप पूरे एंड तक बिना स्किप किए हुए देखिएगा, क्योंकि वीडियो को जब आप स्किप कर जाओगे तो वो क्वेश्चन हो सकता है कि आपसे छूट जाए। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित महाकाल कॉरिडोर को अब श्री महाकाल लोक के नाम से जाना जाएगा, जिसका उद्घाटन 11 अक्टूबर 2022 को पीएम मोदी द्वारा किया जाएगा। ठीक है, ये महाकाल कॉरिडोर जो है ये मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित है और इसे अभी हाल ही में श्री महालोक के नाम से अब जाना जाएगा, महाकाल लोक के नाम से, जिनका उद्घाटन 11 अक्टूबर 2022 को पीएम मोदी द्वारा किया जाना है। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा अभी हाल ही में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के 68वें सम्मेलन की अध्यक्षता की गई है। किनके द्वारा? राष्ट्रीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा।
चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अयोध्या में निर्मित एक चौक का नाम लता मंगेशकर चौक के नाम पर रखा गया है। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में निर्मित अभी हाल ही में एक चौक का जो नाम है वो लता मंगेशकर चौक के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 27 सितंबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा बेंगलुरु में integrated cryogenic engine manufacturing facility ICMF का उद्घाटन किया गया। कब? तो 27 सितंबर 2022 को। कहाँ पे? बेंगलुरु में। इसे आप याद रखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टीम वर्ल्ड ने लेवर कप 2022 जीता है। किस टीम ने जीता है? तो टीम वर्ल्ड ने। टीम वर्ल्ड में फुटबॉल दुनिया के महान खिलाड़ी जैसे रोजर फेडरर, नोवाक जोकोविच, एंडरसन मरी जैसे महान फुटबॉलर शामिल थे। इन्होंने ही अभी लेवर कप 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, हाल ही में हरमनप्रीत कौर, हरमनप्रीत कौर ये आईसीसी महिला वनडे खिलाड़ियों की रैंकिंग में पांचवें स्थान पर रही। हरमनप्रीत कौर, इस नाम को आप याद रखिएगा, ये भारतीय महिला क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर साल 28 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो हर साल 28 सितंबर को जो है हम विश्व रैबीज दिवस मनाते हैं और इसी दिन आ, जो रैबीज के टीके की खोज की थी एडवर्ड जेनर की जयंती भी मनाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार द्वारा कितने यूट्यूब चैनलों पर घृणा और सांप्रदायिक सद्भाव को बिगाड़ने के कारण प्रतिबंध लगा दिया गया? तो मैं आपको बता दूं 45 यूट्यूब चैनलों पर अभी हाल ही में घृणा और सांप्रदायिक सद्भाव को बिगाड़ने के कारण प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसे आप याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जितने भी हैं, सो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीबीआई द्वारा बाल शोषण, बाल यौन शोषण के खिलाफ किस ऑपरेशन की शुरुआत की गई है? तो अभी हाल ही में सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के द्वारा ऑपरेशन मेघ चक्र की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा 3 से 6 वर्ष के बच्चों के लिए और कौन सी योजना को मंजूरी दे दी गई है? तो अभी प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा ट्यूटर योजना 2022 को हिमाचल प्रदेश द्वारा मंजूरी दे दी गई है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने गुजरात में स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए साढ़े तीन सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण को मंजूरी दे दी गई। वर्ल्ड बैंक, मैं आपको बता दूं, ये वर्ल्ड बैंक जो है एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है जो पुअर कंट्रीज़ के गवर्नमेंट को लोन्स एंड ग्रांट प्रोवाइड करती है ताकि जो पुअर कंट्रीज़ की इकोनॉमी है उसका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट अच्छे से हो सके। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वाशिंगटन डीसी। इसके जो अभी करंट प्रेसिडेंट है वो है डेविड मालपास, वर्ल्ड बैंक के करंट प्रेसिडेंट है।
अगर आपसे पूछा जाए सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, तो वो है आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये सेकंड है। और थर्ड लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए तो वो है एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसे आप याद रखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 30 सितंबर को होने वाले अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया? तो अभी हाल ही में 30 सितंबर को यानी कल के दिन ही ये आशा पारेख को दिया गया है। ये सेवेंटी एटीज़ की, आ, मशहूर, बॉलीवुड अभिनेत्री हैं, जिन्हें अभी हाल ही में 30 सितंबर को आशा पारेख को अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युगांडा में अभी इबोला वायरस, इबोला वायरस जो है हाल ही में तेजी से फैल रहा है युगांडा में इबोला वायरस। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा 14 अक्टूबर को वो त्रिपुरा में जो है अपना पहला दौरा करेंगी 14 अक्टूबर को। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नबी आजाद ने डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी की का घोषणा किया है। अभी जम्मू कश्मीर के ये पूर्व मुख्यमंत्री थे गुलाम नबी आज़ाद, इनके द्वारा अभी हाल ही में डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी का ऐलान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखिका मीना कांडास्वामी को हरमन कैस्टन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्जिया मेलोनी, ये इटली की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी है जॉर्जिया मेलोनी। और अभी हाल ही में 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया, विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया 27 सितंबर को, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 2014 में शुरू किए गए मेक इन इंडिया ने 25 सितंबर को अपने 8 साल पूरे किए गए, पूरे किए। 2014 को जिस टाइम पे नरेंद्र मोदी आ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर बने थे, उसी टाइम पे मेक इन इंडिया नाम की आ, एक कार्यक्रम को शुरुआत शुरू की गई थी, जिन्होंने अभी हाल ही में 25 सितंबर को अपने 8 साल पूरे कर लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24 सितंबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा राष्ट्रपति भवन में 2020 से 21 के राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान किए गए। कब? 24 सितंबर को किनके द्वारा? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा। बात करेंगे इंपॉर्टेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने अभी हाल ही में आयुष्मान भारत और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के 4 साल पूरे होने पर आरोग्य मंथन 2022 का उद्घाटन किया है। कौन-कौन से इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं? तो आयुष्मान भारत और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना दोनों के 4 साल कंप्लीट होने पर अभी हाल ही में आरोग्य मंथन 2022 का उद्घाटन किया गया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने India hypertension control initiative IHCI के लिए राष्ट्रीय यूएन पुरस्कार जीता है। ठीक है, आ, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विप्रो ने मून लाइटिंग के आरोप में अपने कितने कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया? तो अभी हाल ही में मून लाइटिंग ने अपने 300 कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में झूलन स्वामी ने क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम किस नाम पर रखने की घोषणा की है? तो मैं आपको बता दूं, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने यह डिसीजन लिया है कि अब चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह के नाम पर रखने की घोषणा की गई है। और अभी हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा आरईसी लिमिटेड कंपनी को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया। कौन सी कंपनी? तो आरईसी लिमिटेड कंपनी को। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास द्वारा मुंबई में आयोजित ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2022 में तीन प्रमुख डिजिटल भुगतान की शुरुआत की गई है। आरबीआई के अभी करंट गवर्नर है शक्तिकांत दास, इन्हीं के द्वारा जो है मुंबई में ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2022 आयोजित किया गया था, जिसमें तीन प्रमुख डिजिटल भुगतान पहल की शुरुआत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बाल विवाह को मिटाने के लिए उड़ीसा राज्य सरकार ने, उड़ीसा राज्य सरकार ने कौन सी पहल की शुरुआत की है? तो अभी हाल ही में उड़ीसा राज्य सरकार द्वारा अलीवा पहल की शुरुआत की गई बाल विवाह को मिटाने के लिए। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा आ, सियाचिन ग्लेशियर पर सैटेलाइट ब्रॉडबैंड आधारित इंटरनेट सेवा की शुरुआत की गई। कहां पर? तो सियाचिन के ग्लेशियर पर अभी हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा सैटेलाइट ब्रॉडबैंड आधारित इंटरनेट सेवा की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा अभी हाल ही में एक कार्यक्रम को लॉन्च किया गया, हमर बेटी हमर मान योजना को, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में धर्मेंद्र प्रधान द्वारा चमड़ा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए स्केल ऐप को लॉन्च किया गया है धर्मेंद्र प्रधान द्वारा। एंड अभी हाल ही में केरल के एक अमृता अस्पताल में अभी हाल ही में देश का पहला फुल आर्म ट्रांसप्लांट किया गया है। एक मरीज के फुल आर्म को पूरा ट्रांसप्लांट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, हाल ही में एरोन फिंच को अगस्त 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है। किनको? तो एरोन फिंच को। किस मंथ के लिए? तो अगस्त 2022 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कजाकिस्तान की राजधानी नूर सुल्तान से बदलकर क्या रखा गया है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, क्योंकि इस क्वेश्चन को मैंने अपने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखा है कई सारे वीडियो में। सो अगर आपको मालूम है इसका आंसर तो नीचे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Mohammad Rizwan ICC T twenty ranking में पहले स्थान पर पहुंच गए हैं, मोहम्मद रिजवान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सिक्किम राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार मिला है। किसको? तो सिक्किम राज्य सरकार को भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार मिला है।
बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहित शर्मा ने अभी हाल ही में टी ट्वेंटी में सबसे अधिक छक्के लगाने की उपलब्धि हासिल की है। रोहित शर्मा, अब बात हो रही है रोहित शर्मा की तो रिलेटेड एक और चीज़ें जान लो आप। अभी हाल ही में रोहित शर्मा और उसकी पत्नी रितिका सजदे को मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है अभी हाल ही में। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा करीब 6000 करोड़ की लागत में बन रहे एशिया के सबसे बड़े अस्पताल अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया गया, जो हरियाणा के फरीदाबाद में स्थित है। 6000 करोड़ की लागत में, आ, जिसमें हेलीपैड जैसे लग्जरी फैसिलिटी भी हैं मरीजों के लिए, 5 स्टार होटल भी हैं, नर्सिंग कॉलेजेस भी हैं, ये सारी फैसिलिटी आपको इस अस्पताल में देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिलीप तिर्की को हाल ही में हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। दिलीप तिर्की, इसे आप याद रखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 25 सितंबर को कौन सा इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया गया है? तो अभी हाल ही में 25 सितंबर को विश्व फार्मासिस्ट दिवस और अंत्योदय दिवस सेलिब्रेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित स्मिता पाटिल मेमोरियल अवार्ड हाल ही में अभी किस अभिनेत्री को दिया गया है? तो इसका आंसर आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना। ऑलरेडी इस क्वेश्चन को भी मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखा है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2022 में गौतम अडानी 10.95 लाख करोड़ की दौलत के साथ पहले नंबर पर, जबकि रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी 7.94 लाख करोड़ के साथ दूसरे नंबर पर रहे। पहले नंबर पे कौन है? गौतम अडानी, और दूसरे नंबर पे रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेजॉन भारत में सोलर पार्क स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी बन गई। अमेजॉन भारत में सोलर फार्म स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास प्रधानमंत्री मोदी स्पीक्स, क्योंकि ये प्रधानमंत्री ही अक्सर बोला करते हैं अपने स्पीच में, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, प्रधानमंत्री मोदी स्पीक्स पुस्तक का विमोचन किया गया। किनके द्वारा? उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा। ये भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति थे वेंकैया नायडू, इन्हीं के द्वारा अभी हाल ही में इनका विमोचन किया गया। और अभी हाल ही में Elvis Ali Hazarika north channel पार करने वाले सबसे उम्रदराज भारतीय बन गए हैं। कौन? एल्विस अली हजारिका, इनका नाम आप याद रखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में उद्योगपति रतन टाटा को पीएम केयर्स फंड के नए ट्रस्टी के रूप में नियुक्त किया गया है। किनको? तो रतन टाटा जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत 2023 में पहली मोटो जीपी रेस की मेजबानी करेगा। कब? 2023 में।
बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डैश, मतलब आपको बताना है वो कौन से क्रिकेटर हैं जिनका अभी हाल ही में ट्विटर पर 50 मिलियन फॉलोअर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो उस क्रिकेटर का नाम आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, क्योंकि इस क्वेश्चन को भी आ, मैंने ऑलरेडी अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखा है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, will power the inside story of the incredible turn around and Indian women hockey. September 2022 में ये किनके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो सोजन मरीन के द्वारा आ, इस पुस्तक को लॉन्च किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे याद रखिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं या आगे तैयारी करने की सोच रहे हैं तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चंस को मैंने सेलेक्ट किए हैं, सो आप इसे ध्यान से देखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना में भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय यानी फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी स्थापित किया जाएगा। कहाँ पे? तो तेलंगाना में। और हाल ही में बुर्जिल होल्डिंग्स कंपनी ने भारतीय बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। किनको? शाहरुख खान को। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर साल 15 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो हर साल 15 दिसंबर को आपको याद रखना है इंजीनियर दिवस मनाया जाता है, और 14 सितंबर को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खाने में मिलावट से राजस्थान में कौन सा अभियान की शुरुआत की गई है? तो राजस्थान में अभी खाने की मिलावट से शुद्ध के लिए युद्ध अभियान की शुरुआत की गई है। ठीक है, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने राज्य में नए 18 नए थाने स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में 18 नए थाने स्थापित करने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत 2023 में तेईसवें शिखर सम्मेलन, तेईसवें एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। कौन सा देश करने जा रहा है? तो इंडिया। इंडिया जो है तेईसवें शिखर सम्मेलन, एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेता को हिंदी यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका ने हिंदू में, हिंदू अध्ययन में डॉक्टर की, डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की है? तो हाल ही में भारतीय एक्टर हैं, बॉलीवुड एक्टर हैं अनुपम खेर को हिंदी यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका ने हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की है। इनका आप नाम याद रखिएगा, अनुपम खेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में भारत शंघाई सहयोग संगठन की मेजबानी करेगा। कौन सा कंट्री? तो हमारा इंडिया जो है 2023 में शंघाई सहयोग संगठन की मेजबानी करेगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने अंडमान और निकोबार को भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया है। किसको? तो अंडमान और निकोबार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विराट कोहली को आईपीएल की एक टीम के लिए 200 मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। कौन? विराट कोहली।
बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने देश को 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज समर्पित किया। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के ये उपराज्यपाल है मनोज सिन्हा ने, इन्होंने अभी हाल ही में देश को 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज समर्पित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मनोज वाजपेयी जी द्वारा मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियां पुस्तक का विमोचन किया गया है। किनके द्वारा? मनोज वाजपेयी द्वारा। ये इंडियन बॉलीवुड एक्टर हैं, इन्हीं के द्वारा अभी मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियां पुस्तक का विमोचन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मणिपुर सरकार द्वारा CM the Hashi web portal launch किया गया है। कौन सा? सीएम द हैसी वेब पोर्टल को। और अभी हाल ही में वेनेसा नकाते को UNICEF, United Nations International Children's Emergency Fund के सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। किन्हें? वेनेसा नकाते को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप याद रखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम अडानी को Ramakrishna memorial Bajaj, Ramakrishna Bajaj memorial award से हाल ही में सम्मानित किया गया। किनको? गौतम अडानी को। अभी हाल ही में Gautam Adani Hurun India rich list 2022 की सूची में सबसे टॉप स्थान पे हैं, अभी टॉप पोजीशन पे है, नंबर वन पे। और सेकंड पे है भारतीय अरबपति मुकेश अंबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में भारतीय मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का अंठानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर रोगियों के कल्याण के लिए हर साल 22 सितंबर को रोज डे मनाया जाता है, कैंसर रोगियों के कल्याण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागालैंड राज्य के कारागार विभाग द्वारा अभी हाल ही में मोबाइल अटेंडेंस ऐप को लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? किस राज्य सरकार द्वारा? तो नागालैंड राज्य के कारागार विभाग द्वारा। कौन सा ऐप? तो मोबाइल अटेंडेंस ऐप को लॉन्च किया गया है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने दौलताबाद किले का नाम बदलकर देवगिरी किला करने की घोषणा की। अब जो दौलताबाद किला था वो अब नाम चेंज हो जाएगा और उस किले का नाम अब होने जा रहा है देवगिरी किला। हाँ दोस्तों, हो सकता है कि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाए, सो कोई बात नहीं, इस वीडियो से आपको बहुत, आ, आपके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल ही साबित होने वाला है। सो पेशेंस के साथ इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजराती फिल्म छेलो सौ को ऑस्कर 2023 के लिए चुना गया है। कौन सी फिल्म? छेलो सौ। ये गुजराती फिल्म है, इन्हें ऑस्कर 2023 के लिए चुना गया है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व सोवियत नेता रूसी राष्ट्रपति, पूर्व रूसी राष्ट्रपति थे मिखाइल गोर्बाचोव का अभी हाल ही में इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलाप्रे बालकृष्णन ने India's economy from Nehru to Modi a brief history नाम से नई किताब लिखी है। किसने? पुलाप्रे बालकृष्णन ने। कौन सी बुक लिखी है? तो India's economy from Nehru to Modi a brief history नाम से एक पुस्तक लिखी है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में भारत में 1 से 7 सितंबर को राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया गया और इस वर्ष की थीम यानी 2022 की जो थीम थी वो है celebrate of world of flavour. अक्सर एग्जाम में आपसे थीम भी पूछ लिए जाते हैं, तो थीम को भी याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, सो आप इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्री ने गुजरात में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाने की घोषणा की है। किस इंडस्ट्री ने? तो रिलायंस। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने भारत में उन्नत डिजिटल साक्षरता के लिए एडोब के साथ साझेदारी की है। किसने की है? तो अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने। किसके साथ? एडोब के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ AIFF all India football federation के अध्यक्ष के रूप में अभी हाल ही में कल्याण चौबे को नियुक्त किया गया है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्मण नरसिम्हन को 1 अक्टूबर 2022 से स्टारबक्स के सीईओ के रूप में इसे नियुक्त किया जाएगा। किन्हें? लक्ष्मण नरसिम्हन को। अभी हाल ही में आज के ही दिन से इन्हें स्टारबक्स के सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में इन्हें नियुक्त किया जाएगा। उत्तर प्रदेश लखनऊ में भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क बनाया जाता जाएगा। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क बनाया जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपेक्षा फर्नांडिस विश्व जूनियर तैराकी के फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है और कनाडा के मरखम शहर में एक सड़क का नाम विश्वविख्यात संगीतकार ए आर रहमान के नाम पर रखा गया है। कनाडा के मरखम शहर में एक सड़क का नाम विश्वविख्यात संगीतकार ए आर रहमान के नाम पर रखा गया है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत अक्टूबर 2022 में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप की मेजबानी करने जा रहा है। कौन सा कंट्री करने जा रहा है? तो भारत। कब? अक्टूबर 2022 में फीफा अंडर 17 विश्व कप की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में कैशबैक क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है। कैश कैशबैक क्रेडिट कार्ड को किसके द्वारा किया गया है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा अभी हाल ही में किया गया है। आ, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा संघ के पूर्व चेयरमैन जो थे साइरस मिस्त्री का अभी हाल ही में महाराष्ट्र के पालघर जिले में सड़क हादसे में उनकी मौत हो गई और भारत 2025 में आईसीसी महिला ओडीआई विश्व कप की मेजबानी करेगा। कौन? भारत। कब करेगा? तो 2025 में आईसीसी महिला ओडीआई विश्व कप की मेजबानी करेगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया।
किस राज्य के मुख्यमंत्री को? तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं करंट सीएम है अभी नवीन पटनायक, इनको अभी हाल ही में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी ने कचरा प्रबंधन नियमों का उल्लंघन करने पर पश्चिम बंगाल सरकार पर पैंतीस हजार करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बराक ओबामा को सर्वश्रेष्ठ नैरेटर के एमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5 सितंबर 2022 को शिक्षक दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा 46 शिक्षकों को, कितने शिक्षकों को? तो छियालीस, फोर्टी सिक्स शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, 29 सितंबर से 12 अक्टूबर के बीच गुजरात के 6 शहरों में अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, वडोदरा, राजकोट, भावनगर में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया जा रहा है। कब से कब तक? याद रखना है आपको 29 सितंबर से 29 सितंबर से 12 अक्टूबर के बीच। गुजरात के 6 शहर हैं अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, वडोदरा, राजकोट और भावनगर। इन 6 शहरों में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया जा रहा है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा शिक्षक दिवस 2022 के अवसर पर एक नई पहल PM Shri school, PM school for rising India की घोषणा की गई है शिक्षक दिवस के अवसर पर। और सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट 6 सितंबर से 13 अक्टूबर 2022 तक नई दिल्ली में खेला जाएगा। कब से कब तक? 6 अक्टूबर से 13 अक्टूबर के बीच। कहाँ खेला जाएगा? तो नई दिल्ली में खेला जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी के फर्रुखाबाद जिले के फतेहगढ़ सेंट्रल जेल के खाने को एफएसएसएआई भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा 5 स्टार की रेटिंग दी गई है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की गई है, जिसका उद्देश्य 2025 तक यानी 2025 तक भारत को टीबी मुक्त बनाना है। ठीक है, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ का अभी हाल ही में छियानवे वर्ष की आयु में स्कॉटलैंड में निधन हो गया। उनकी जगह प्रिंस चार्ल्स को, प्रिंस चार्ल्स को तृतीय को राजा बनाया गया है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिपुरा जैव गांव वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। कौन सा राज्य? त्रिपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार द्वारा 100 दिन का रोजगार मुहैया कराने की महत्वाकांक्षा योजना की शुरुआत की गई है। और अभी हाल ही में भारतीय सेना द्वारा पंजाब में गगन स्ट्राइक का संयुक्त अभ्यास शुरू किया गया है। सो, ये सारे 101 क्वेश्चन जो थे सेलेक्टेड थे, आ, सितंबर महीने के आ, सारे क्वेश्चंस को मैंने सेलेक्ट किया था। सो आई होप आपने इस वीडियो को एंजॉय भी किया होगा और काफ़ी कुछ आप लोगों को सीखने को भी मिला होगा।
सो, आपको अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले समय में आपको इसी तरह के और भी पावरफुल पावरफुल कंटेंट्स देखने को मिलती रहे। और ये वीडियो आपको कैसी लगी, आज का ये सेशन आपको कैसा लगा, वीडियो के बारे में आ, कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जब आप कमेंट करते हो, चैनल को लाइक करते हो, वीडियो को लाइक करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो, तो इससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आप लोगों के लिए और बेहतर से बेहतर काम कर सकें। सो आज की इस वीडियो को अब यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।